नारी शक्ति बंदन अधिनियम और उसके बाद 26 जनवरी को भी हमने देखा किस प्रकार से देश ने कर्तव्य पत पर नारी शक्ति के सामर्थ को नारी शक्ति के सावर्य को नारी शक्ति के संकल्प की शक्ति को अनुभव किया और आज बजेट सत्र का आरंब हो रहा है तब राश्पति द्रवपुदी मुर्मुजी का मारदर्शन और कल निर्मला सितारामंजी के द्वारा इंट्रिम बजेट एक प्रकार से ये नारी शक्ति के साक्षात्कार का परवा है साथियों मैं आशा करता हूं कि गत दस वर्ष में जिसको जो रास्ता सुजा उस प्रकार से संसद में सब ने अपना अपना कारिय किया लेकिन मैं इतना जरूर कहूंगा कि जिनको आदतन हुर्दन करने का स्वभाव बन गया है जो आदतन लोकतांत्रिक मुल्यों का चीरहरण करते हैं ऐसे सभी मान्य सांसद आज जब आखरी सत्र में मिल रहे हैं तब जरूर आत्मन रिक्षण करेंगे कि दस साल में उन्होंने क्यों किया अपने संसदिय ख्षेत्र में भी सो लोगों को पूछ ले किसी को याद नहीं होगा किसी को नगम भी पता नहीं होगा जिनोंने इतना हुर्दंग हो अला किया होगा लेकिन विरोध का स्वर्थ तीखा क्यों नहीं हो आलोचना तीखी से तीखी क्यों नहीं हो लेकिन जिसने सदन में उत्तम विचारों से सदन को रभानमित किया होगा उनको बहुत बड़ा वर्ग आज भी याद करता होगा आने वाले दिनों में भी जब सदन की चर्चाएं कोई देखेगा तो उनका एक एक शब्द इतिहास की तवारिख बन करके उजागर होगा और इसलिए जिनों ने भले विरोत्का किया होगा लेकिन बुद्धी प्रतिभा का दर्शन कराया होगा देश के सामान ने मानवी के हितों का कंसन दिखाया होगा हमारे खिलाब तीखे सितिखी प्रतिग्या की होगी उसके बावजुद भी मैं अवश्य मानता हूँ कि देश का एक बहुत बड़ा वर्क लोग तंत्र पेमी सभी लोग इस व्यहवार की सराना करते होंगे लेकिन जिनोंने सिर्फ और सिर्फ नकारात्मक्ता, हुर्दंग, शरारत्मने वहवार ये जो किया होगा उनको शायदी को याद करे लेकिन अब ये बजेट सत्र आउसर है, पश्याताप का भी आउसर है, कुछ अच्छे फुट्प्रिम छोड़ने का भी आउसर है तो मैं ऐसी सभी मान्य साउसदों से आगर करूँगा, कि आप इस अवसर को जाने मत दीजिए, उत्तम से उत्तम परफॉर्म कीजिए, देश हित में उत्तम से उत्तम अपने विचारों का लाप सदन को दें, और देश को भी उत्साव और मंग से भर दें, मुझे भी स्वास हैं, आप तो जानते ही हैं, कि जब चुनाव का समय निकट होता है, तब आम तोर पर पूर्ण बजट नहीं रखा जाता है, हम भी उसी परंपरा का निर्भा करते हुए, पूर्ण बजट नई सरकार बनने के बाद आपके समक्ष लेकर के आएंगे, इस बार एक दिशान निर्वेशक बाते ले करके, देश की वित्न मंत्री निर्भाला जी, हम सब के सामने कल अपना बजट पेश करने वाली है, साथियों मुझे विश्वास हैं, कि देश नित्य प्रगति की नई नई उचाईयों को पार करता हुआ आगे बढ़ रहा है, सर्वस परसी विकास हो रहा है, सर्वांगिन विकास हो रहा है, सर्वस समावेशक विकास हो रहा है, यह यात्रा जनता जनारदन के आशिरवात से दिरंतर वनी रहेगी, इसी विश्वास के साथ, फिर आप सभी को मेरा राम राम झाल झाल